नमस्कार आप देख रहे हैं अम एफ नियूस मैं हूँ कविता राना साल दोहजार उननेश के अगाज के साथ अब देश की सियासत किस करवट बैठेगी इस पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है एक बार फिर विश्व के सुप्रसेद सुदर्शन चकर जोतेश अचारिय श्री सन्बेतर अशोका जी सन्बेतर जी आपका स्वागत है सर बिल्कुल ठीक हूँ सर नया साल लग चुका है अभी तक तो मोधी सरकार पे कई कई हमले किया जाएते 15 लाख लोगों के अंकाउंट में नहीं आए किसान की कर्स माफी को लेकर बात करें या सेस्टी एक को लेकर सवरणों में नराजगी एक तरह से जिस तरह से जो हालात हैं देश में मोधी सरकार के खिलाफ ऐसे में आपकी भविश्वानी बीज़पी 299 प्लस और NDA 408 प्लस कैसे देखिए 2019 के लिए जो भविश्वानी हुई है वो देववानी है और उसमें 2016 में ये प्रेडिक्ट कर दिया गया था कि बीज़पी जो है 299 प्लस सीट्स लेगी और NDA 408 प्लस सीट्स लेगी अभी जो करेंट सेनारियो है ये चेंज होगा फरवरी में जैसी फरवरी स्टार्ट होगा मोधी जी के ग्रहे चेंज होंगे और उसके साथ ही जो प्रडिक्शन की गई है देश की जनता जो आवाह में इस चीज को रिलाइस करेगी की मुख्य मुद्दा क्या है और उसको प्राप्ट करने के लिए देश को और मोधी जी को उनको किस तरीके से स्ट्रॉंग बनाना है अब देखिएगा जितनी चीज़ें आपने बताईए 15 लाक वाला तो एक जुम्ला था यह चीज़ें जैसे रोजगार पे विपक्ष जो हमले कर रहा है मोधी सरकार पे की दो करोड युवाव को रोजगार नहीं मिला दूसरी तरफ कह सकते हैं कि धारत 377, 35 को लेकर भी सरकार का रवया धिल मुल लगा कश्मीर मुद्दा देख लीजे, पडोसिमुल पाकिस्तान को देख लीजे, हर तरफ से, हर तरफ से जहां हम कह सकते ही करता है, मैं देश की रास्ट्ट की, राष्टवाद की बात करता हूं, इस बगर देश को क्या चाहिए? काश्मीर का मुद्धा आप कह रहे हैं काश्मीर में अस्समाजिक तत्वों की उगर वादियों की आतंक वादियों की सरकार के निर्देश से आर्मी ने कमर तोड़ दिये आप देखिएगा जिन लोगों को दामाद की तरह दिल्ले में बुलाकर फाइव स्टर होटिल्स में बिठाया जाता था और उनके साथ वारता होती थी जो पी-एम हाउस में सीना चोड़ा करके आके देश के खिलाप बात कर देते आज वो लोग जेल में हैं या उन लोगों के अगेंस्ट कारवाई हो रही है तो वो लोग छटपटाए हुएं काश्मीर को मुद्धा अगर आप बोलें तो कहीं ख़द तक जो है सॉल सॉलिशन की तरह जा रहा और आने वाले समय में देखिए कमजोरी कहां पर हिंदुस्तान में लोग सबा के साथ राज्य सबा में भी मजोर्टी चाहिए अगर राज्य लोग सबा से कोई चीज विधेक पार्द होता है और वो राज्य सबा में अगर गिर जाता है तो एक बड़ी शेम की बात होती है मेजॉर्टी की गवर्मेंट होने के बाबजूद भी राज्य सवा से विधेक गिरते हैं चैटिपल त्रिपल तला का मुद्दा ले लो राम मंदिर का मुद्दा आपने नहीं बताया तो राम मंदिर का भी में मुद्दा है वो भी जो है विदेक क्यों नहीं ला रहे हैं उसको क्यों नहीं ला रहे हैं उसका कारण यह है कि अगर बाइदिवे वो राज्यसवा में किसी कारण विगटनकारी ताक्तों के इकठे होने के कारण अगर वो गिरा दिया जाता है तो ये देश के लिए बहुत बड़ी विश्व में शरम की बात होगी कि भगवान राम का मंदिर जो है लोकसवा से तो पारित हो गया लेकिन राजे सवा में वो विदे को उन्होंने गिरा दिया उसको पारित नहीं होने दिया इस चीज को डरते वे और इस चीज को मद्य नजर रखते वे देश के अवाम को चाहिए जो भी सरकारा है बड़ी स्ट्रॉंग होनी चाहिए लोकसवा और राजसवा दोनों में उसकी मेजर्टी होनी चाहिए और जो चीजे आपने उठाई ये 370, 35A, जनसंख्या नियंतरन कानून, कश्मीर का मुद्दा इन सब के लिए बहुत स्ट्रॉंग डिसीजन्स लेने की जरूरता और उसके लिए दोनों उसमें जो है आपको जो है गवर्मेंट को मजबूती देनी है जेस्टी नोडबंदी को लेकर भी जनता में मोधी के खिलाव कहीं ना कहीं कह सकते कि विरोध देख रहा है देखिए नोडबंदी के खिराफ विरोध जो देख रहा है कहां पर है वो उन लोगों को है जिन लोगों ने बहुत जादा चाती बेटी है एक गरीब आदमी से पुछिए उसको क्या फरक बड़ा उनके पास इतना था भी नहीं था भी तो वो सर्कुलेशन में चला गया अगर कहीं गरीब आदमी लाइन में लगावा था तो वो किसी अमीर आद है वो सर्कुलेशन में आगी है बैंक में आगी है सबसे बड़ा फाइदा हुआ है दूसरा आतंकवाद की कमर टूटी है आप देखिएगा कि पाकिस्तान में नोटबंदी के तुरंत बाद क्या हल चलुए है वहां से जो आपका फेक करेंसी जो छापते थे उन लोगों की क करेंसी के साथ जो उगरवादी आतंकवादी आके देश को डिस्टरब करते थे उनकी कमा टूटी है पत्थरवाजों के कि वह बंद हुआ आपकी जितनी भी आपकी जो विगटन कारी ताक्ते थी उनकी जो काम करने का स्टाइल था उनको चेंज करना पड़ा हो साथ टूटन अब का स्टाइब करने करेंसी जो है चोधा से पहले जो भी काम वाज था जो गरीब लोग 5 है आपका टेश्फ पर होता था प्रेमेंट टेश्फ के उनकी थे जिए गड़न पर शीकरष पर आपकोगी 9 finis research जो है बहुत जादा जो है बरवाद हुआ श्री संबेतरा शोका जी यह तो आपने कहा कि फरवरी के बाद वक्त करवट बदलेगा एक तरह से बीजीपी के लिए मतलब बीजीपी के ग्रहय दर्शा सुधरेगी और आ सकती सरकार जो आप अपनी भाविश्वानी पर टिके हु कॉंग्रेस ने जीत का पर्चम लहराया है और ऐसे में क्या अभी भी आप अपनी भाविश्वानी पर कायम है जो मोदी जी है वो हारी हुई बाजी को जीत पाएंगे पिल्कुल डेफिनेटली जीत पाएंगे और अगर आप इन तीन स्टेट में देखते हैं जिसके रिजल और मद्यपरदेश को अगर देखते हैं तो उसमें कांग्रेस की जीत नहीं है देखी कांग्रेस को जो ब्लैक बोल्ड आपका एंटी इंकमबंसी का मिला वह एक ऐसा ब्लैक बोल्ड था उसमें कॉंग्रेस कुछ भी लिखती जीती और मेजोटी से सरकार बननी चाहिए थे वो नेक टू नेक की जो फाइट है और दोसो से पांचसो के बीच में जो वोट्स का जो डिफ्रेंस से ये लोग जीते हैं या फिर नोटा ने सबसे बड़ा इसमें रोल प्ले किया क्योंकि नोटा दबाने वाले वो लोग थे जो बीजेपी के जन्होंने बीजेपी और कॉंग्रेस दोनों के अगेंस्ट रूलिंग पार्टी के अगेंस्ट अगर दबा है अगर वो नहीं कॉंग्रेस को नहीं दिया उन्होंने तो वो रूलिंग को ही देते आपने ये भी कहा था कि राजस्तान और मध्यपरदेश में बीजेपी की सरकार आएगी सीबी टाइम ये इस नेक टूनेक की पोजीशन में 2019 की रिजल्ट के बाद जिस तरीके से करनाटक की पोजीशन आज आपको लग रहा है कि वहां पे भी किसी भी टाइम जोए सरकार गिर सकती है एक पार्ट उनका अलग हो सकता और बीजेपी की सरकार वहां बन सकती है फ्यूचर में आफ्टर इस रिजल्ट पांच शे मेने में या साल की अंदर वहां हलचल होगी क्योंकि भविश्यवानी और देववानी में बड़ा अंतर है अब वो उसको इंप्लिमेंट कब होना उसका रिजल्ट कब आएगा इट डिपेंड्स अपोन दा टाइम कि यह यह मान सकते कि आपका यह कहना कि करनाटक में दुबारा मतलब बीजेपी की सरकारा सकती है बहुत पहले मैंने बोल दिया था कि यह जो रिजुट्स आए हैं तौप नंबर पर जो पार्टी ती जिसको मेंडेट मिला था उसको आपने थर्ड नंबर के पार्टी का सीम बना दिया है तो वह कहीं जस्टिफिकेशन है नहीं और वह ज्यादा देर तक चल भी नहीं पाएगा क्योंकि यह बात भी उड़ती है कि ऐसे में जैसे हाल फिलार के जो हालात हैं ऐसे में मोधी सरकार को खासकर अपने एजेंडे में किन पर फिर सत्ता पर वो काबिश हो सके देखिये मोधी जी के लिए एजेंडे में किन चीजों को उनको जो है सबसे पहला इस टैम जो है पॉपुलेशन जो जिस हिसाब से इंक्रीज हो रही है और पॉपुलेशन इंक्रीज भी एक खास वर्ग का जिसमें चार शादियां दस दस बच्चों का जो प्रावधान उन्होंने बना रखा है गजबाय हिंद को दिमाग में रखे जो वो की देखिए प्रॉग्रेस आप नोकरी यह सारी चीजें जो है सामलटेनिसली है लेकिन फॉर्स्ट प्राइटी जो है पॉपुलेशन कंट्रोल की है पॉपुलेशन कंट्रोल वर्ड की जो टौप की कंट्री जांनोंने टाइम से किया दे आर नमबर वन टू-3 अगर इंडि देख लीजेगा जहां पर भी बाकी कंट्री जमें हुनका क्या हिल और पोपुलेशन के अलावा कि जीजिए को फॉस्ट जो है वह कि रास्ट्वाथ रास्ट्वाद के साथ ही जुड़ा हुआ पोपॉलेशन है रास्ट्वाद के लिए देशित राष्टीत के लिए उनका मुद्धा future में कभी किसी भी political party का मुद्धा नहीं होना चाहिए तो राम मंदिर के मुद्धे को election से पहले इनको इस पर decision होना चाहिए और देश के सरवोच नेरले ने अलिया से भी सादू संतों की भी request है देश की आव आवाम जो है वो भी यही चाहती है कि इस पे जो है fast track court में जो है इसके उपर decision होना चाहिए और very fast daily उसमें within week US के उपर results आने चाहिए क्योंकि अगर सादू समाच देश का जो सादू संत हैं अगर यह annoyed हो गये तो फिर देश के लिए यह बहुत ही खत्रे की घंटी है चली हमने यह तो जान लिया कि 2019 कैसा रहेगा मोधी सरकार के लिए खास्तोर पर लेकिन अगर बात करें विपक्ष की Congress क्या लगता आपको जिस तरह से जो एक तरह से जो हाली तीन राज्यों में जो जीती है Congress उससे एक तरह से जीवित हो गई है जोश भर गया Congress में तो जो उन स्टेट्स में में फेस थे यह उनके कारण जीती है अगर कहते हैं आप राहुल गांदी के ओपर डिसीजन था कि उनको सीम बनाना है अब तो राहुल गांदी को जनता पीम के तोर पर देख थी वो सीम का डिसीजन नहीं ले पाए उनको दस दिन लगें सीम का डिसीजन लेने में जो बंदा जो है एक स्टेट के सीम का डिसीजन नहीं ले सकता कि कि उसको बनाना है कि इसको नहीं बनाना इतना उसको लिंगरोन किया गया है आप देखेगा मीडिया में सिरफ डेली जो है आपकी मेटिंग्स हो रही थी डेली आपका नाम किसी का होनी रहा था, कोई आ रहा था, कोई जा रहा था, तीन-चार दिन इसी चीज में जो है, यही कवर हो रहा था कि आज यह होगा, कल यह होगा, और फाइनली जो उन्होंने हफता लिया, का नाम डिकलियर करने में, जो बंदा इतना डिले कर सकता है, जिसको यह नहीं पता NCC की फूल फॉर्म क्या है, वो देश को कैसे समालेगा, और आप आवाम से, आप कभी भी अगर इंट्रिव करते हैं, तो आपको 99% लोग, यह बोलेंगे की, ही इस नोट कैपबल तु हिंडल हैंडल दा कंट्री, उसके लिए, ही इस नोट कैपबल, यह माले के दोहजार उने जोने, को ऐसा बंदा इंपोस नहीं करना चाहिए देश के उपर, हाँ, अगर वो इंपोस करेंगे, उनको उसके लिए प्रोजेक्ट करेंगे, तो देविल हैब दू, आवाम से पर उनको र राउल गांदी के लिए 50-50 रहेगा, नॉट एट ओर, जो मोदी जी का स्टेटस है, उसके सामने, इस ते मैंने बहुत पहले भी बोला था, कि जो मोदी जी का औरा है, नेशनली और इंटरनेशनली, एज लीडर, उस औरे में कोई भी व्यक्तिन नहीं आता, नो आप जो कोई भी उनके पास ऐसा नेतानी है, जिसको मोदी जी के सामने, वो प्रोजेक्ट कर सकें कि ये बंदा जो है, मोदी जी का अगेंस्ट, एजफ पी एम, प्रोजेक्ट कर सकते हैं, इसलिए महागट्बंदन या उपजिशन का जो भी वो बनाएंगे, सेकेंड प्रंट, कुछ भी बनाएंगे, they won't be able to project their PM candidate. मेरा सुजहा हुआ है कि मोदी जी को अपने डेकरम को काइम करते हुए A, R, S और M initial की जो राष्टी ये नेता हैं, उनकी उल जुलूल बातों का जबाब नहीं देना है। जैसे अभी आपके स्टेट असेंबली एलेक्शन में मोदी जी के उपर, माता जी के उपर कमेट किया था राज बुबबन ने और उसके उपर उन्होंने रेक्ट किया। मोदी जी का स्टेटस ये नहीं है, कि एक अधना कद के नेता के स्टेटस पे आकर उसको जबाब दें। मोदी जी का बहुत बड़ा कद है। और ये चीज तो समने सुनी है, कि मोदी जी की मदर के लिए उन्होंने गलत बोला। क्योंकि नहीं इस चीजों को नहीं है, कॉशिश ये करेंगए। किस्टेटस में आके बात करें स्टेटस में आके बात करें तो blurry ग्लोच होगा है तो सीजूड एंगनोर कि कुछ भी बोलें जितना गलत भुलेंगे मादी जी के लिए उतना मोदी जी को फाइदा होगा एक महीना जनुड़ी का ये सिरॉफ सुनें जो इनके against बोलते हैं इनका जवाब बिलकुल उनके स्तर पे जाके ना दें मोदी जी को सिरफ बताना है कि उन्होंने 2014 से लेकर 2019 के बीच में क्या अचीव किया है इन बातों के लिए उनके पास समय नहीं है उन्होंने जो अचीवमेंट किये हैं वो बताएं कितनी प्रोग्रेस हुई है देश में कितने प्रोजेक्ट उन्होंने रन किये हैं कितना क्लेक्शन हुआ है यह वन्यू का कितना आपका इंकम टेक्स के जो वो हैं बढ़े हैं निमबर बढ़े हैं और कितना tax कर्डे हुआ है इसकी उपर बात करें boys क्या जो उन्होंने क्रेक्षन किये हैं उनको क्या result मिला है यह जो छुट बहाईया टाइप के लिले नेता हैं छोटी मोटी बात बत्तेमीजी वाली कर देते हैं, उनका इनको बिलकुल जवाब ने देना है, अगर उस पे समय खराब करेंगे, तो इनकी सीटे घटेंगे, इनको उस पे समय खराब नहीं करना है, अपनी अच्छी मेट्स सिखानी है, इनके जो भी नेता हैं, स्टार परचा करें, क्योंकि एक बंदा अगर डेकोरम नहीं मेंटेंड कर रहा है, वो इसलिए नहीं मेंटेंड कर रहा है, कि उसका कोई स्टेटस नहीं है, आपको अपने स्टेटस को, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को ध्यान में रखते वें, उनके स्टेटस पर जाके उनको रिप्लाइ नहीं करना है。 अपने स्टेटस का, अपनी स्टेशन respet का, अपने डिक आपको अपना हैं, यह उनके लिए मेरा और पूरा इंडियो के लिए मेरा यह उनसे रिकोस्ट है कि इस चीज़ पे काम रहे हैं, क्योंकि देश पहले हैं, रास्ट पहले हैं, देश राष्ट की बात करोगे जन संक्या कानून को कंट्रोल करोगे विकास तो है ही वो तो होगा ही उसके पैरामीटर सलग है लेकिन जिस चीज़ पर वो लोग लड़ रहे हैं उस पर उनके स्थर पर जाके उनको जवाब ना दिया जाए अब राफेल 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 का होगा है करें सभाव शुकरिया देश की राजनीती पर हमसे बात्चित करने के लिए तो जैसे कि सन त्वित्रा ने चले की आगाश साथ की फर्वरी के बाद वक्त बदलेगा और अच्छा वक्त शुरू हो जाएगा और साथे साथ सुझाव भी दिये हैं कि पियम मोदी को नेताओं के बयानबाजी में फसने के बजाए जो उन्होंने अपने पांच साल के कारेकाल में जो काम किया है वो जनता के बीच में जाके बताएं और एक बार फिर ना सिर्फ 2019 में ब वो